Hey friends, this is AP. I welcome you all once again on my YouTube channel A.P.Sir'ENGLISH. Friends, आप सभी को वसंत पंचमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। माँ सरस्वती आप सभी पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और आप खूब तरक्की करें। चलिए एक और पेपर हम लोग सॉल्व करते हैं CGL 2020 का। ये जो पेपर है 17 अगस्त 2021 को हुआ था शिफ्ट 1 में। अब तक हमने जितने भी वीडियोस बना रखे हैं, उम्मीद यही है कि आप उन्हें अच्छे से एनालाइज कर रहे होंगे और अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अगर कोई क्वेरी या कोई कोई प्रॉब्लम होती है तो उसे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताया करें, हम उसका ज़रूर सोल्यूशन दिया करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। सबसे पहले मैं बताना है इसका एंटोनिम क्या होगा स्लर का। अब मीनिंग क्या है स्लर की, स्लर पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या है, ये सब अच्छे से सुनिएगा। और अगर आपको कुछ नोट डाउन करना है तो ज़रूर उसे नोट करते रहिएगा। हमें बताना है यहाँ पर एंटोनिम, एंटोनिम स्लर का। स्लर मीन्स होती है गाली देना, अपशब्द बोलना, इंसल्ट करना किसी को। आपके लैंग्वेज में बोलें तो अब्यूज़ करना जैसे बोलते हो ना, स्टेन करना। स्मीयर आपने वर्ड सुन रखा होगा ना, स्मीयर भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। S E A R, smear भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। स्टेन आपने वर्ड सुन रखा होगा, स्टेन भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। इंसिनुएशन आपने वर्ड सुन रखा है ना, इंसिनुएशन, इंसिनुएशन जो आपने वर्ड सुन रखा होगा, इंसिनुएशन, ये भी इसका क्या हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा। तो इंसिनुएशन जो भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। और भी वर्ड्स हैं, जैसे आप सुनना चाहें तो सुन लीजिए, जैसे कि एस्पर्जन, आपने वर्ड सुन रखा होगा एस्पर्जन, एस्पर्जन भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। एक वर्ड आपने सुन रखा होगा censure, C E N S U R E, censure means निंदा करना, उसे भी बोलते हैं। एक वर्ड आपने सुन रखा होगा, और भी बता देता हूँ, विलीफाई करना। विलीफाई वर्ड आपने सुन रखा है, विलीफाई है ना, V I L I F Y, vilify करना, ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। विचुपरेट वर्ड आपने सुन रखा है क्या, vituperate, V I T U P E R A T E, इसी से बना है इसका नाउन विचुपरेशन, ये इसका सिनोनिम हो जाएगा, निंदा करना है ना। आपने क्रिटिसाइज वर्ड तो सुन ही रखा होगा, criticise, C R I T I C I Z E, criticise हो जाएगा। आपने इलिशन वर्ड सुन रखा है क्या, E L I S I O N, ये भी एक वर्ड है, इसका सिनोनिम हो जाएगा। क्या आपने फिर इसका मतलब है डिट्रैक्शन वर्ड सुन रखा होगा, detraction, D E T R A C T I N, detraction है ना। तो ये इसके सिनोनिम में ढेर सारे बता दिए हैं। इसका एक ईडियम पूछा जाता है, cast aspersion on somebody, C A S T cast, aspersion, A S P E R S I O N, aspersion on somebody, ध्यान दीजिएगा, कास्ट एस्पर्जन ऑन समबडी मतलब किसी पर आरोप लगाना, लांछन लगाना जैसे बोलते हैं ना, बदनामी करना किसी को, वो इसका सिनोनिम हो जाएगा। तो स्लर का मतलब समझ गए होंगे आप क्या हो जाएगा, मीनिंग आप समझ ही गए होंगे। अगर आपको इनमें से कुछ नोट डाउन करना है तो ज़रूर उसे नोट कर लीजिएगा, अदरवाइज़ आप आगे बढ़ जाइएगा। तो इसका एंटोनिम में फाइंड करना था, एंटोनिम क्या हो जाएगा, अब स्लर मीन्स होता है किसी को निंदा करना, गाली देना, अपशब्द बोलना, तो कॉम्प्लीमेंट मतलब उसका क्या, तारीफ करना हो जाएगा, है ना। तो कॉम्प्लीमेंट यानी option number 1 is going to be best option for this word, है ना, स्लर।
मिक्सचर समझते हो, in two or more things are join together, है ना, तो उसके लिए मिक्सचर बोलते हैं। इंसल्ट इसका सिनोनिम हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, इंसल्ट इसका सिनोनिम हो जाएगा। असॉर्टमेंट क्या होता है? Assortment basically a collection of varieties और collection of various kinds of things, इसे ऐसे बोल सकते हैं ना, वो भी एक काइंड ऑफ मिक्सचर ही होता है। तो जो असॉर्टमेंट हो और ये मिक्सचर है, मोर ओवर ये सिनोनिम है एक दूसरे के, है ना, और इंसल्ट और स्लर एक दूसरे का सिनोनिम है। कॉम्प्लीमेंट यहाँ पर इसका एंटोनिम हो जाएगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं question number second. Question number second में हमें फाइंड करना है कि इनकरेक्टली स्पेल्ड कौन सा वर्ड है। चार ऑप्शन में ऐसा कौन वर्ड है जो इनकरेक्टली स्पेल्ड किया गया है। इनक्रिमिनेटिंग, आप क्रिमिनेटिंग समझते हो ना, इनक्रिमिनेटिंग मतलब किसी को दोष सिद्ध साबित करना, है ना, किसी को दोषी साबित करना, उसे बोलते हैं ना इनक्रिमिनेटिंग करना, है ना, टू चार्ज विथ समबडी, है ना, ध्यान रखेंगे। तो ये तो सही से स्पेल्ड किया गया, इसमें कोई एरर नहीं है। इम्बॉडीमेंट बेसिकली होता है अवतार, जिसे बोलते हैं ना a visible representation of something, उसे इम्बॉडीमेंट बोलते हैं, अवतार बोलते हैं, जीता जागता नमूना या मूर्त रूप जिसे बोलते हो ना। इसी से मिलता जुलता एक वर्ड आपने सुन रखा होगा, इनकारनेशन। इनकारनेशन बोलते हैं ना, incarnation, I N C A R N A T I O N, incarnation बोलते हैं ना, तो वो अवतार होती है उसकी मीनिंग। अब यहाँ पर जो ले रखा है थर्ड वाला अनप्रिटेंशियस, अब प्रिटेंशियस की स्पेलिंग यहाँ पर गलत दे रखी है, हमें वहाँ पर होना क्या चाहिए था, P R E T E N T I O S, यहाँ पर जो एस लगा रखा है एस नहीं होगा, टी होगा, ध्यान दीजिएगा। तो इसकी सही स्पेलिंग क्या हो जाएगी, U N P R E T E N T I O U S हो जाएगा, अनप्रिटेंशियस, है ना। अब अनप्रिटेंशियस का मतलब क्या होता है, अनप्रिटेंशियस, आप अनप्रिटेंशियस से अन हटा दो, प्रिटेंशियस रखो, आप अन हटा दो, प्रिटेंशियस रखो। प्रिटेंशियस मतलब क्या होता है, जो बहुत ही बनावटी हो, दिखावटी हो, लेकिन उसके पहले अन लगा दिया, यानी एक ऐसा वर्ड, एक ऐसी चीज़ जो बनावटी बिल्कुल भी ना हो, दिखावटी बिल्कुल भी ना हो, यानी ओरिजिनल फॉर्म में हो, मॉडरेट फॉर्म में हो, सिंपल फॉर्म में हो, उसे बोलते हैं अनप्रिटेंशियस। याद रखना है ना, स्पष्ट हो, अनअफेक्टेड हो, मॉडेस्ट हो, उसे बोलते हैं unpretentious. So option number third is going to be your right answer. Cancellation की सही स्पेलिंग दिख, दिख रखी है और कैंसिलेशन बना है कैंसिल से, है ना। कैंसिल मतलब किसी को कैंसिल कर देना, ख़त्म कर देना। सो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा पैराजम्बल्ड है, याद रखिएगा। पैराजम्बल्ड कैसे किया जाता है इसका हमने तरीके बता रखे हैं। आप उम्मीद है आप अच्छे से अब करने लगे होंगे, क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग से देख रहे हैं सारे वीडियोस तो बिल्कुल कहीं ना कहीं आपको आपकी स्पीड बढ़ गई होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको देखते हैं। कह रहा है कि हमें यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं और जम्बल्ड फॉर्म में है। अब ऑप्शन नंबर पहले में लिखा है बट इन स्नैपिंग। अब हमें पहले पता होना चाहिए कि बट एक कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, कभी भी कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन सेंटेंस को स्टार्ट नहीं करेंगे, तो ए से तो बिल्कुल नहीं स्टार्ट होगा, यानी ए से अगर कोई लिख रखा तो गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर जो लिख रखा है ये गलत हो जाएगा ना।
अब हमारे पास आगे बढ़ते हैं, फिर कह रहा है कि बट इन स्नैपिंग, यानी ए तो नहीं होगा। व्हेन ही वॉज, अब देखो ही लिखा, he was crossing a river on his way, his दे रखा है, फिर ही सा हिज ओन। अब देखो ये जो प्रोनाउन यूज किए गए हैं किसी ना किसी नाउन के यूज किए गए होंगे। अगर कोई नाउन नहीं आया है तो, तो ठीक है, लेकिन अगर कोई नाउन आया है तो जाहिर सी बात है सबसे पहले नाउन यूज किया जाएगा, उसके बाद उसका प्रोनाउन आता है। तो चलिए देख लेते हैं बी से। अब हमारे पास बचा है C, thinking that it was another dog, सोचते हुए, क्या सोचते हुए कि एक दूसरा डॉग है, यानी ये सेंटेंस सी से भी नहीं स्टार्ट होगा, है ना। हमारे पास बचा D, a dog had stolen a piece of meat out of a butcher shop, है ना। अब ध्यान दीजिएगा, बूचर्स की शॉप पर एक कुत्ते ने क्या है, एक मीट, एक मांस का टुकड़ा चुराया। अब देखो यहाँ पर बात की जा रही है डॉग, और डॉग को इंट्रोड्यूस किया गया है ना, ध्यान रखना, वही उसका एक्शन को इंट्रोड्यूस किया गया है, यानी option number D is going to introduce this passage, है ना। जो डी ऑप्शन है यही इस सेंटेंस को स्टार्ट करने जा रहा है, इस पैसेज को स्टार्ट करने जा रहा है। अब हमारे पास डी के साथ कौन कौन है, सेकंड और थर्ड है, यहाँ पर फर्स्ट भी नहीं है, तो हमारे पास कौन कौन बचे हैं, फिर से एक बार देख लेते हैं अच्छे से। देखो हमारे पास फोर्थ तो नहीं होगा, फर्स्ट भी नहीं होगा, हमारे पास डी बी या डी ए होगा। अब देखना ये है कि a dog had stolen a piece of meat out of a butcher shop. Butcher shop समझते हो ना, कसाई के घर से, है ना, कसाई के शॉप से, सॉरी। तो एक कुत्ते ने पीस यानी मांस के एक टुकड़े को चुराया कसाई के शॉप से। अब उसके बाद क्या हुआ, फिर देखिए डी के बाद बी आएगा या डी के बाद ए आएगा, ये देखने वाली बात है। अब देखिए बी में दे रखा है when he was crossing a river, जब वो क्रॉस कर रहा था, क्या क्रॉस कर रहा था, रिवर को क्रॉस कर रहा था, ऑन हिज वे होम, जब वो घर जाने की तरफ, है ना। ही सॉ, उसने देखा। अब देखिए यहाँ पर जो ही वर्ड आया है, एक्चुअल में ये हिज जो वर्ड आया है और ही ही प्रोनाउन आया है, ये किसके लिए है, अगर आप समझ पाए होंगे तो ये बेसिकली डॉग के लिए यूज किया गया है। जनरली आपने पढ़ रखा होगा कि जो एनिमल हैं उनके लिए हम प्रोनाउन इट का यूज करते हैं, लेकिन अगर हमें जेंडर डिफाइन किया गया है, जैसे हमारे कुछ पेट्स हो जाए, है ना, अगर हमें पता है इनका जेंडर, तो हम फिर उनके लिए प्रोनाउन यूज कर सकते हैं। मैस्कुलिन के लिए, डॉग के लिए हम मैस्कुलिन यूज कर सकते हैं, जैसे लायन के लिए हम मैस्कुलिन लगाते हैं ना, वैसे ही तो डॉग के लिए भी हम मैस्कुलिन लगा सकते हैं। इसलिए ये जो ही हिज आया है एक्चुअल में डॉग का है, ये इस बूचर का नहीं है, इस कसाई का नहीं है, ये एक्चुअल में डॉग का है। हिज, हिज ये इतने भी आए हैं ये इस डॉग के हैं, ध्यान रखना। तो डॉग का प्रोनाउन आया है। अब जाहिर सी बात है नाउन के बाद प्रोनाउन ही आएगा, तो डी के बाद बी आना है कंफर्म, डी के बाद बी आएगा, ये कंफर्म है, ये बात ध्यान दीजिएगा। डी के बाद बी जो है वो कंफर्म आएगा ना, डी के बाद बी, फिर से मैं लिख दे रहा हूँ, डी के बाद बी तो आना कंफर्म है। अब आगे बढ़ लेते हैं, डी के बाद B. When he was crossing a river on his way home he saw his own shadow, उसने अपनी खुद की शेडो देखी, reflected in the stream below, नीचे स्ट्रीम में उसने अपनी खुद की शेडो देख लिया। अब वो क्या सोचती हुई है, ये सोचते हुए, दैट मीन्स सी आएगा, बी के बाद सी, है ना, बी के बाद क्या आ जाएगा, बी के बाद सी आ जाएगा। ये सोचते हुए, थिंकिंग दैट, ये सोचते हुए that it was another dog, कि एक दूसरा कुत्ता है, with another piece of meat, एक और मीट के साथ ना, कोई उसके पास भी टुकड़ा है।
He resolved the, he resolve to make, उसने संकल्प लिया, क्या लिया, resolve to make himself master of that also, है ना, वो उसका भी मास्टर हो जाएगा, यानी उस मीट को भी झपट लेगा, वो कहना ये चाह रहा था कुत्ता, कुत्ता है ना, डॉग। अब इसमें हमें डी बी सी हमारा मिल गया। अब डी बी सी यानी ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा आंसर हो जाएगा। अगर और आप देखना चाहो तो देख सकते हो, इसके बाद ए ही आएगा। बट इन स्नैपिंग, स्नैपिंग में से झपटना मारना ना, झपट मारना, एट द सपोज्ड ट्रेजर, है ना, सपोज्ड ट्रेजर जो उसका मानता था कि ये मेरा है और ये मेरा हो जाएगा। He dropped the bit he was carrying, वो उसने उस विट को भी विट बोलते हैं ना टुकड़ा, उस टुकड़े को भी ड्रॉप कर दिया। एंड सो लॉस्ट ऑल, और उसने सब कुछ ख़त्म कर दिया। यानी ये तो एक ईडियम है, आपने सुन रखा होगा, a bird in the bush, sorry, a bird in the hand is two in the bush, वो आपने सुन रखा है, एक a bird in the hand is two in the bush, है ना, उस टाइप की ईडियम आपने, वो प्रोवर्ब आपने सुन रखा होगा, ये सेम उसी टाइप का है। So option number third is going to be right answer, D B C A, है ना। Moving on next question number fourth. Question number fourth में हमें बताना है पैसिव वॉइस, है ना। अब हमें पता है पैसिव वॉइस का फॉर्मूला क्या होता है, रूल क्या होता है। हमें देखना है कि सेंटेंस का टेंस कौन सा है। द मैन बॉट, बॉट कौन सी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है किसकी, बाई की। तो हमें पता है ना जो बाई की सेकंड फॉर्म बॉट है, और बॉट यानी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, और पास्ट इंडेफिनिट टेंस की जो पैसिव वॉइस होती है वो वॉज या वर होती है ना, वॉज या वर होती है। अब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इसके बाद जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी यहाँ पर, है ना, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, B one sorry B verb की थर्ड फॉर्म आएगी। अब हमें पता है ना, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, a parrot that could spoke five language bought, ये तो नहीं होगा पहले वाले में। A parrot that spoke five language had been लगा दिया, गलत हो जाएगा यहाँ पर। A parrot that that spoken, ये तो बिल्कुल नहीं हो जाएगा क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब के नहीं आती है। अगर आएगी तो वो फिर पार्टिसिपल बन जाती है ना, पास्ट पार्टिसिपल बन जाती है, एडजेक्टिव बनने का काम करने लगती है, तो ये इस केस में गलत हो जाएगा। हमारे पास ऑप्शन बचा fourth, a parrot that spoke five languages was bought by the man. अब देखो वॉज बॉट यहाँ पर दे रखा है ना, वॉज बॉट दे रखा है क्योंकि बॉट का वॉज बॉट या वर बॉट होना चाहिए था, तो वॉज बॉट यहाँ पर दे रखा है। यहाँ पर एक नई आपको समझ, अगर आपने कहीं रूल रख रखा होगा, अगर आपने कहीं रूल रट रखा होगा तो फिर आपको प्रॉब्लम आ सकती है कि कुड स्पीक की जगह पर इन्होंने स्पोक कर दिया है। बिल्कुल कर सकते हैं क्योंकि ये पास्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है और पास्ट की वर्ब यहाँ पर है, बिल्कुल सही है। A parrot that spoke five language, जो बोलता था ना, was bought by the man, बिल्कुल सही है, option number four. Moving on next question number five. Five again हमारा जम्बल्ड है, फिर से देखना है जम्बल। अब हमें पता है ना कि जम्बल का एक स्टेटमेंट ऐसा फाइंड करना पड़ता है जो एक स्टैंड अलोन सेंटेंस हो, है ना, वो जो सेंटेंस या पैसेज को स्टार्ट कर रहा हो। देखिए सबसे पहले लिखा है most important however are its oils, है ना। अब देखो यहाँ पर प्रोनाउन यूज किया गया है इट्स, है ना, विच आर एक्सट्रैक्टेड, जो निकाले जाते हैं, प्रोसेस्ड, प्रोसेस किए जाते हैं, एंड मार्केटेड और मार्केट में लाए जाते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, यानी ये तो हमारा स्टार्ट नहीं करने वाला है, यानी ए से तो बिल्कुल नहीं स्टार्ट होगा, ए से तो बिल्कुल नहीं स्टार्ट होगा। अब हमारे पास आते हैं बी में, Coconut products are used to make everything from clothing to animal feed to beauty creams. अब हमें बी से स्टार्ट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले देखना पड़ेगा क्योंकि बी एक इंट्रोडक्शन पार्ट दे रहा है, है ना, कि ये इसका यूज किया जाता है, लेकिन उससे पहले हमें पढ़ना पड़ेगा। The coconut is a very useful plant. अब देखो यहाँ पर बात की जा रही है कोकोनट के बारे में। कोकोनट सबसे पहले, अब देखो यहाँ पर कोई चीज़ प्रोड्यूस की जाएगी तो सबसे पहले है ना कोई उसका पेड़ होगा, अब उसका पेड़ बनेंगे, उसमें फल आएंगे या जो भी होगा, तो उसके बाद कोई चीज़ उसके प्रोडक्शन का यूज की जाएगी। तो सबसे पहले वो प्लांट आएगा, यानी सबसे पहले इंट्रोडक्शन जो पार्ट होगा वो सी में होगा। The coconut is a very useful plant with a wide range of products being sourced from it, यानी option number C is going to initiate this passage, है ना। Option number C is going to initiate this passage, यानी सी से स्टार्ट होने वाला है। तो ए से पहले ही खत्म हो गया, बी से खत्म हो गया, अब हमारे पास सी सी के दो ऑप्शन बचे, सी ए या सी बी। अब देखना है यहाँ पर देखना है, अब सी ए देखा है most important however are its oils, है ना, ध्यान दीजिएगा सबसे बात की जा रही है। इसके बाद कह रहा है यहाँ पर ए हो गया, डी, अब बी देख लीजिए, कल coconut products are use to make everything from clothing to animal feed to beauty creams. A और हमें एक्चुअल में ए और बी से कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हमें देखना पड़ेगा कि डी और ए कैसे यूज किया जाएगा। Its kernel is harvested from, kernel समझते हो ना, जो बीज का हम लोग नहीं गरी जिसे बोलते हो, बीज का हिस्सा उसे बोलते हैं kernel. Its kernel is harvested for its edible flesh, है ना, and delicious water, while its husk जो बोलते हैं ना, हस्क जो बोलते हैं ना, जिसके जो बाहरी आवरण होता है उसका, is used for its strong fibres, fibre बनाने के लिए यूज किया जाता है। यानी कि हमारे पास जो है ना डी के बाद आना चाहिए। Most important however are its oils, लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है वो इसका ऑयल होता है, यानी ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट है उसका ऑयल इम्पोर्टेंट है, यानी कि डी के बाद ए आएगा। अब डी के बाद ए किस में है, डी के बाद ए इसमें नहीं है, यानी हमारे पास option number fourth is going to your right answer, है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमें फाइंड करना है यहाँ पर सिनोनिम, किसका सिनोनिम, टर्मिनेशन का। अब टर्मिनेशन का मतलब क्या होता है, टर्मिनेशन का बेसिकली मतलब होता है ख़त्म करना, खारिज करना किसी चीज़ को, है ना, टर्मिनेट करना। तो टर्मिनेशन का समापन करना जिसे बोलते हैं ना, एंडिंग हो जाएगा इसका। तो टर्मिनेशन का जो सिनोनिम, सिनोनिम में फाइंड करना है, इसके पहले सिनोनिम सुन लीजिए। जैसे यहाँ पर दे रखा है, अ, कंक्लूजन, हाँ कंक्लूजन हो जाएगा इसका सिनोनिम, समापन करना जिसे बोलते हैं ना, एंडिंग करना, एंडिंग हो जाए इसका सिनोनिम हो जाएगा टर्मिनेशन का। आपने क्लोजिंग वर्ड सुन रखा होगा, क्लोजिंग इसका सिनोनिम हो जाएगा। कंक्लूजन इसका सिनोनिम हो जाएगा ना। सेसेशन वर्ड आपने सुन रखा होगा, सुन रखा है नहीं सुन रखा, cessation, C E double S A T I O N, cessation आपने वर्ड सुन रखा होगा। डिसोल्यूशन आपने वर्ड सुन रखा होगा, D I double S O L U T I O N, dissolution आपने वर्ड सुन रखा होगा, इस टाइप से ना।
तो ये इसके सिनोनिम हो जाएँगे। एबॉर्शन वर्ड सुन रखा होगा, एबॉर्शन जो एबॉर्ट से बना है ना, एबॉर्शन उसी से बना है। फेटिसाइड भी वर्ड सुन रखा होगा, ये सारे इसके सिनोनिम हो जाएँगे। यानी टर्मिनेशन मीन्स होता है ब्रिंग टू एन एंड, है ना, ब्रिंग टू एन एंड, किसी चीज़ का समापन पे लाना, उसे बोलते हैं टर्मिनेट करना, टर्मिनेशन कर देना। टर्मिनेशन का सिनोनिम जो हो जाएगा वो कंक्लूजन हो जाएगा। बाकी ऑप्शन देख लीजिए जो आपको समझ में आ रहे हैं। कन्विक्शन का मतलब क्या होता है? कन्विक्शन के कई मीनिंग होते हैं, समझिएगा ज़रा ढंग से समझिएगा। कन्विक्शन का एक मीनिंग तो आप सभी को पता है, दोषी साबित करना, दोष हित है ना, जैसे बोलते हैं ना दोष सिद्धि करना, दोष साबित करना, कन्विक्शन करना, कन्विक्ट से बना है कन्विक्शन, तो एक मतलब तो ये हो जाएगा। दूसरा एक मीनिंग होती है कन्विक्शन की आस्था, है ना, जिसे बोलते हैं रिलीजियस कन्विक्शन। तो अब यूज कैसे किया जाएगा इसका सेंटेंस में, जब तक आपकी मीनिंग आपको नहीं पता होगी तो, तो आप उसकी मीनिंग भी निकाल नहीं पाओगे, क्योंकि अगर कन्विक्शन का मतलब आपको एक ही पता है जिसका मतलब होगा दोष साबित करना, और वो सेंटेंस में किसी दूसरे पर्पज में यूज किया गया है जैसे कि आस्था के रूप में, तो, तो आप अर्थ का अनर्थ कर दोगे, है ना। इसीलिए कहते हैं ना वोकैब स्ट्रॉन्ग करिए। तो कन्विक्शन का मतलब क्या होता है, बहुत ही आस्था रखना है ना, जिसे बोलते हैं रिलीजियस कन्विक्शन, से हम वो यूज़ कर सकते हैं, आस्था, कन्विक्शन। तो कन्विक्शन के दो मीनिंग हमने बता दिए। अब देखा होगा आपने साउथ इंडियन में, ये जो साउथ इंडियन एक्टर्स होते हैं बड़ी कन्विक्शन के साथ मूवी बनाते हैं। देखना आप कभी देखा होगा कि पिस्तौल वो दागते हैं, फायर करते हैं और फिर गोली के साथ दौड़ते हैं और फिर जाके सामने वाले बंदों को बाहर, बंदे को सामने खींच लेते हैं, यानी गोली से, गोली के सामने से खींच लेते हैं। ये उनकी कन्विक्शन होती है, इनका कितनी इनकी आस्था होती है, यानी कि वो मानते हैं कि ऐसा हो सकता है और दुनिया वालों को भी मनवाते हैं, यानी दोनों लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। हालाँकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, आपको पता है ना, ये सब चीज़ें सिर्फ फिल्मी है ना, ध्यान रखना। इनका मतलब कोई हकीकत में ऐसा कोई कुछ होने वाला नहीं है कि किसी को बचा सको आप, तो ऐसा नहीं है। तो कन्विक्शन का मीनिंग आपको समझ में आ गई होगी। कंसोलेशन का मतलब जानते हो ना, कंसोल करना किसी को, कंसोल यानी कंसोल मीन्स सांत्वना देना, सिंपथाइज करना किसी को, कंसोल करना था ना, दीजिएगा। मैंने एक वीडियो बना रखा है सिंपैथी और एम्पैथी में डिफरेंस क्या है, what is difference between empathy and sympathy, मैंने इसका वीडियो बना रखा है, आप मेरे चैनल पर जाकर उसे अच्छे से देखें और समझ पाएँ कि कैसे इसका यूज किया जाता है, क्योंकि ये कई बार क्लोज टेस्ट में दोनों वर्ड रख दिए जाते हैं, सिंपैथी भी रख दिया जाता है और एम्पैथी भी रख दिया जाता है, तब दिक्कत आती है। इसलिए उनके डिफरेंस को पता होना चाहिए। आप वीडियो को अच्छे से देख लीजिए, वहाँ पर आ, इसी वीडियो में पढ़ा है, इसी चैनल पर, मेरे चैनल पर। तो कंसोल का मतलब जानते हो ना, कंसोलेशन मतलब सांत्वना देना किसी को, है ना, सिंपैथाइज करना, इस टाइप से। कंडक्शन का मतलब, अब देखो कंडक्शन के मतलब कई मीनिंग होते हैं, अब हर एक वर्ड की मीनिंग आपको पता होना चाहिए। कंडक्शन एक वो तो मीनिंग होता है जब ऊर्जा का संचालन होता है, संवहन होता है ना, प्रवाह होता है, बोलते हैं ना conduction of heat, conduction of heat उसे भी बोलते हैं कंडक्शन। दूसरा एक कंडक्शन होता है प्रबंधन, है ना, अब मेथड ऑफ डूइंग समथिंग उसे बोलते हैं ना कंडक्शन। और इसी की वर्ब बनती है कॉन्डक्ट, है ना, कॉन्डक्ट मतलब आचरण करना इस टाइप से ना, कैसे क्या करते हो उसका, उस टाइप से। और एक और मीनिंग इसकी होती है आचरण, बिहेवियर, कंडक्शन, आपका कंडक्शन क्या है, आपका बिहेवियर कैसा है, है ना, इस टाइप से। तो इसकी मीनिंग डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग है, डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट में, सॉरी डिफरेंट डिफरेंट सेंटेंस में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज की जा सकती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि यहाँ पर हमें फाइंड करना है ईडियम की मीनिंग, और वो ईडियम है हरकुलियन टास्क, है ना। हरकुलियन यानी हरकुलिस एक एक्टर है जो बहुत ही डिफिकल्ट टास्क करने के लिए जाना जाता है, उसे बोलते हैं वहीं से हरकुलियन टास्क, याद रखिएगा आप। तो हरकुलियन टास्क यानी एक ऐसा टास्क जो बहुत ही डिफिकल्ट हो, है ना, डिफिकल्ट, ध्यान दीजिएगा। हरकुलियन टास्क मतलब ना होता है बहुत ही डिफिकल्ट टास्क, एनी जॉब और task that is extremely difficult to perform, है ना, एनी जॉब और task that is extremely difficult to perform, उसे बोलते हैं हरकुलियन टास्क। बहुत ही सख्त काम, बहुत ही तगड़े मेहनत वाला काम बोलते हैं ना। A job that requires a large amount of physical strength, है ना, उसे बोलेंगे। यानी option number third is going to your right answer. इसी से मिलता जुलता और भी ईडियम आप सुन लीजिए, जैसे आपने वर्ड सुन रखा होगा a hard pill to swallow, a hard, है ना, pill, P I L, pill to swallow, यानी कि ये, ये ईडियम पूछा गया है, a hard pill to swallow मतलब है ना, बोलते हैं बहुत ही एक पिल मीन्स वही पिल जो दवाई वाली गोली होती है उसे पिल बोलते हैं ना, इस टाइप से। एक और ईडियम इसका आता है, ध्यान दीजिएगा, a hard nut to crack, a hard nut to crack, है ना, इसकी फिर और नट के यहाँ पर सॉरी हार्ड की जगह पर यहाँ पर कभी कभी आ जाता है टफ, टफ आ जाता है ना, कभी कभी टफ भी बोलते हैं, तो a hard nut to crack या फिर a tough nut to crack, यानी बहुत ही डिफिकल्ट टास्क करना, बहुत ही बहुत ही प्रॉब्लमेटिक वाला टास्क करना, है ना, बहुत ही बड़ा टास्क करना जो बोलते हैं ना। एक और ईडियम आपने सुन रखा होगा अगर आपने ढंग से तैयारी की होगी, आ हेयर, है ना, बाल वाला hair, a hair in the butter, in the butter. अब देखो ये तो एक लिटरल मीनिंग आप समझ सकते हो, जो गांव देहात से लोग बिलोंग करते होंगे उन सब के लिए आसान है, क्योंकि जब बाल किसी घी में गिर जाता है ना, घी का जब जैसे कोई, अ, बर्तन हो उसमें एक बाल गिर जाता है तो उसको निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि चिकनाई की वजह से वो निकल नहीं पाता है ना। तो ये वहीं से ईडियम बना है, ध्यान दीजिएगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, एट हमारा है इम्प्रूवमेंट का, क्या कोई इम्प्रूवमेंट है या नहीं है, ये हमें देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। कह रहा है here's to, here's to the news tonight at nine P M. बड़ा अच्छा सेंटेंस है, ध्यान दीजिएगा। Here's to the news tonight at nine P M as there will be an important announcement about the budget. Budget के बारे में अनाउंस की बात की जा रही है और ये एक इम्परेटिव सेंटेंस है। इम्परेटिव सेंटेंस वो सेंटेंस होते हैं जो जनरली वर्ब से स्टार्ट हो रहे होते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, एक रीज़न मैं पूछना चाह रहा हूँ, क्यों इम्परेटिव सेंटेंस हमेशा वर्ब की वी वन फॉर्म से ही स्टार्ट होते हैं, वर्ब की वी वन फॉर्म में एस ई एस लगा कर नहीं, यानी सिंगुलर वर्ब से नहीं। उसके पीछे रीज़न बताइए। रीज़न यही है कि जो इम्परेटिव सेंटेंस होते हैं इसका जो सब्जेक्ट होता है वो हिडन होता है, यू होता है, और यू के बारे में आपको पता है, चाहे वो यू एक को रिप्रेजेंट कर रहा हो या अनेक को रिप्रेजेंट कर रहा हो, लेकिन इसके साथ जो वर्ब आती है वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में आती है, है ना। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। इसलिए जो इम्परेटिव सेंटेंस होते हैं उनका जो वर्ब जो उनकी होती है वो हमेशा प्लूरल फॉर्म से यूज की जाती है। वर्ब की भी ना प्लूरल फॉर्म, सिंगुलर ध्यान दीजिएगा, वर्ब की we one form होगी लेकिन वो प्लूरल फॉर्म में होगी, बेस फॉर्म में होगी, यानी वो सिंगुलर फॉर्म में नहीं होगी। और सिंगुलर फॉर्म कोई वर्ब तब होती है जब उसके लास्ट में एस एस लगा हो, जैसे इन्होंने हेयर्स लगा रखा है। अब हेयर्स तो वैसे ही गलत है, एक तो इन्होंने ग्रामेटिकली गलत कर रखा है, दूसरा कंटेक्स्ट के अकॉर्डिंग भी गलत हो जाएगा, क्योंकि हेयर और लिसन में अंतर है। हेयर और लिसन में अंतर है, याद रखिएगा। हेयर और लिसन में अंतर ये है कि हेयर जो है वो नेचुरल एबिलिटी है, कहीं से भी कुछ सुन लेना, अपने कानों से सुन लिया, बोलते नहीं है आप सुनी सुनाई पर बातों पर विश्वास ना करें, don't believe on hearsay, don't believe on hearsay, बोलते नहीं सुनी सुनाई बातों पर मैं विश्वास नहीं करता हूँ, I don't believe on hearsay, मैं सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करता हूँ, इस टाइप से। तो हेयर जो होता है वो नेचुरल एबिलिटी होती है किसी चीज़ को सुनने से, कहीं कुछ सुन लिया आपने उसे बोलते हैं हेयर। आप जा रहे हो रास्ते से कहीं इधर उधर से कहीं कुछ सुन लिया है ना, चलते फिरते चलते फिरते जो बातें सुनते रहते हो उसे बोलते हैं ना हेयर कर लिया। अब लेकिन लिसन जो वर्ड होता है बेसिकली पे अटेंशन है ना, ध्यान दीजिए, अटेंशन के साथ कोई चीज़ सुनना उसे बोलते हैं लिसन करना। तो यहाँ पर होना भी चाहिए, देखो जब पहले जो लिख रखा वो तो गलत है, एक तो ग्रामेटिकली गलत है, मैंने बता दिया क्यों गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो इम्परेटिव सेंटेंस का जो वर्ब होती है वो प्लूरल फॉर्म में होती है, याद रखिएगा, है ना, प्लूरल फॉर्म में होती है, we one form होती है लेकिन प्लूरल फॉर्म में होती है। तो यहाँ पर हियर्स नहीं है, अब ये गलत हो जाएगा। दूसरा यहाँ पर देखो, अब इसीलिए देखो यहाँ पर, यानी अगर ये प्लूरल फॉर्म भी बनाते तो ये हियर भी हो सकता था, लेकिन ये हियर होगा नहीं, हमने हियर और लिसन में अंतर बता दिया। यहाँ पर लिसन ही होगा, लिसन क्यों नहीं होगा, क्योंकि इंपरेटिव सेंटेंस के जो मैंने अभी बता दिया जो वर्ब होती है वो we one form में होती है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इंपरेटिव सेंटेंस तो we one present form में ही बनाए जाते हैं। तो अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लिसन। अब हमें पता है लिसन के साथ अगर ऑब्जेक्ट आ रहा है तो उसके साथ प्रीपोजिशन टू आता है, ये बात याद रखिएगा, है ना। लिसन के साथ अगर ऑब्जेक्ट आ रहा है तो उसके साथ प्रीपोजिशन आ रहा है टू, बिल्कुल आएगा। जैसे मैं बोलूँ ना I am listening to the music, इस टाइप से, या फिर I am listening, ये भी बोल सकते हो। लेकिन अगर आप उसके साथ कोई ऑब्जेक्ट यूज कर रहे हो, कोई नाउन यूज़ कर रहे हो लिसन वर्ब के साथ, तो बीच में प्रपोजिशन यूज करना पड़ेगा, क्योंकि लिसन इन ट्रांजिटिव वर्ब, ध्यान दीजिएगा ना। I listening to the radio, I am listening to the music, इस टाइप से। तो इस चीज़ को समझिएगा। तो अब इसका जो बेस्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा इसका बेस्ट ऑप्शन, है ना। बेस्ट आंसर ये इसका जो हो जाएगा वो लिसन टू हो जाएगा। Listen to the news tonight at nine P M as there will be an announcement about the budget. Budget के बारे में अनाउंसमेंट है और ये कोई बोल रहा है आपसे कि सुनना इसे ढंग से, है ना, सुनना नाइन पी एम पर, तो आप किसी को कुछ बोलते हो ना, इंपरेटिव सेंटेंस हो गया। इंपरेटिव सेंटेंस जो स्टार्ट होते हैं वो वर्ब से स्टार्ट होते हैं, वर्ब की we one form से स्टार्ट होते हैं। क्यों वर्ब की we one form से ही स्टार्ट होते हैं, मैंने बता दिया। उनका सब्जेक्ट जो होता है यू, वो हिडन होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन में हम फाइंड करना है इनडायरेक्ट स्पीच, है ना, इनडायरेक्ट स्पीच। अब लिखा है how beautiful she is said Betty. अब हमें पता है ना कि ये भी एक सेंटेंस है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जो हम नरेशन में डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो कुछ वर्ड्स जो होते हैं उनको अवॉइड करते हैं। जैसे कि अब हाउ आ जाए, है ना, व्हाट आ जाए, अलास आ जाए, हुर्रा आ जाए, इस टाइप से वर्ड को हम अवॉइड करते हैं। उनकी जगह पर हम उनको नरेशन में इनडायरेक्ट बनाते समय उनको ड्रॉप कर देते हैं, उनकी जगह पर हम कोई वर्ड यूज कर लेते हैं, जैसे एक्सक्लेम्ड हो जाए, इस टाइप से वर्ड यूज कर लेते हैं, इस टाइप से, है ना। एक और चीज़ समझ लीजिए, जैसे हाउ को हटाकर हाउ हो जाए, व्हाट हो जाए, है ना, सच हो जाए, इन सबको हटाकर इनकी जगह पर हम वेरी का यूज करते हैं। तो अब हमने तरीके आपको बता दिए हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, इसे आप असर्टिव बना लीजिए। असर्टिव बनाएंगे और हाउ का हटाएंगे, इसकी जगह पर वेरी यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा, she is very beautiful, she is very beautiful. अब देखो यहाँ पर she is very beautiful आपने असर्टिव बना दिया, इसका आपने नरेशन चेंज करते समय डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते समय इज का वॉज कर दीजिए, आसान हो जाएगा, है ना। अब देखो बाकी वैसे ही जाएगा, Betty exclaimed with joy that she was very beautiful, she is very beautiful, she was very beautiful, बिल्कुल सही हो जाएगा ना। तो उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड ही बिल्कुल सही है इसका, बाकी सारे ऑप्शन इन्होंने गलत है, इन्होंने हाउ को कंट्रीब्यूट नहीं किया, इसमें इन्होंने चेंज नहीं किया टेंस को, इन्होंने इसमें बाद में वाज रख दिया, ये भी गलत हो जाएगा, है ना, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर सेंटेंस को समझना, क्योंकि हमें नरेशन में इनडायरेक्ट सेंटेंस, सॉरी इनडायरेक्ट बनाते समय सेंटेंस को हिस्सा असर्टिव में रहता है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं रहता है। ये चीज़ आपने पढ़ रखी होगी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमें फाइंड करना है, fill in the blank filler की बात की जा रही है। यहाँ पर कि लिखा है एडवर्टाइजर्स, है ना, एडवर्टाइजर्स जो होते हैं, जो विज्ञापनकर्ता जिसे बोलते हो ना, एडवर्टाइजर्स क्या बोलते हैं, विज्ञापनकर्ता ही बोलोगे, इसकी हिंदी यही, हिंदी तो यही होती है। तो एडवर्टाइजर्स जो होते हैं ऑफन अक्सर यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, राइम। राइम मीन्स होता है तुक, तुक समझते हो ना, ऐसे बोलते हैं ना, to have the same sound as another word, एक ही वर्ड के कई ना, एक से एक साउंड जैसे कई और वर्ड यूज कर लेना, बोलते हैं to put together words the same sound, यानी एक ऐसे वर्ड को साथ में रखना जो सेम साउंड रिप्रेजेंट कर रहे हों। जैसे आपने हिंदी में सुन रखा होगा, चार चंद की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, इस टाइप से बोलते हैं ना, तो वो हमारा क्या है, वहाँ पर राइम का यूज किया जा रहा है। राइम समझते हो ना, राइम मीन्स होता है तुक, समझिएगा इसे ढंग से, है ना, राइम मीन्स होता है तुक, राइम का मतलब होता है तुक। आप करिएगा, थोड़ा सा टाइम लग रहा है। राइम का समझते हैं मतलब राइम मतलब तुक होता है, ध्यान दीजिएगा, किसी चीज़ को कहने का राइम बोलते हैं ना, राइम और रीजन कुछ होता है ना, राइम रिदम सॉरी।
तो अब देखो यहाँ पर हमें सी समझना है कि यहाँ पर लिखा है एडवर्टाइजर्स जो होते हैं अक्सर यूज करते हैं राइम। अब देखो हमें पता है यहाँ पर कंजंक्शन एंड दे रखा है। एंड कंजंक्शन जो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है ये हमें ये बताता है कि सेम टाइप के पार्ट्स ऑफ स्पीच को ये कैरी करेगा, यानी इसके पहले अगर राइम दे रखा है तो इसी से मिलता जुलता कोई वर्ड यहाँ पर आएगा जो भी आएगा। अब देखो हमें देखना है अलिटरेशन क्या होता है। अलिटरेशन मीन्स होता है अनुप्रास अलंकार, आपने हिंदी में सुन रखा होगा, यानी the use of the same letter और साउंड, उसे बोलते हैं अलिटरेशन। आपने सुन रखा है क्या वो अलिटरेशन जो होती है ना, चंदू के चाचा वाली, एक ये है, एक तो ये है खड़क सिंह के खड़क खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियाँ, खिड़कियों खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह, खा वर्ड हो गया। एक तो ये है पका पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता, पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता। तो पा वर्ड यहाँ पर रिपीटेशन हो रहा है और साउंड भी आ रहा है, उसे बोलते हैं अलिटरेशन यानी अनुप्रास अलंकार। सो यहाँ पर बिल्कुल सही मीनिंग यही हो जाएगी, क्योंकि रैम की भी मीनिंग कहीं ना कहीं यही मीनिंग है ना, राइम की भी कहीं ना कहीं यही मीनिंग है और अलिटरेशन की भी मीनिंग यही है। तो यहाँ पर जो मीनिंग हो जाएगी अलिटरेशन ही यहाँ का बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी सारे ऑप्शन देख लेते हैं। डिनंसिएशन का मतलब क्या होता है, अब बताइए ज़रा। डिनंसिएशन का मतलब क्या होता है? डिनंशिएट करना यानी निंदा करना, आपने वर्ड सुन रखा होगा, डिनंशिएट मतलब निंदा करना किसी चीज़ की, है ना। एक वर्ड आपने सुन रखा होगा डिनाउंस, डिनाउंस, डिनाउंस इसका सिनोनिम हो जाएगा ना। डिनाउंस जो है वो डिनंसिएट का सिनोनिम हो जाएगा, डिनंसिएट का डिनाउंस सिनोनिम हो जाएगा, जिसका मतलब होता है निंदा करना, है ना, निंदा करना। अब आगे बढ़ते हैं, डेजिग्नेशन क्या होता है? डेजिग्नेशन बेसिकली पोस्ट होती है। डेजिग्नेशन के कई मीनिंग होते हैं। एक तो डेजिग्नेशन जो प्रतिनिधिमंडल होता है, है ना, डेजिग्नेट करना। अच्छा, और डेजिग्नेट जो वर्ब की तरह यूज की जाएगी यानी ऑफिशियली पावर देना, शक्ति देना किसी को, है ना, पावर देना। मैंने इसको पावर दे दिया, मैंने इसको डेजिग्नेट कर दिया इस टाइप से, है ना, तो उसे भी बोलते हैं। और पोस्ट के लिए भी यूज किया जाता है। अलिटरेशन का एक और एग्जाम्पल मैं आपको बता सकता हूँ। जैसे आपने सुन रखा होगा एडवर्टाइजर्स के केस में वो वाला ऐड जो बहुत ही फैमिलियर है, वॉशिंग पाउडर निरमा, है ना। देखो निरमा को कई बार उन्होंने यूज किया है। वॉशिंग पाउडर निरमा, दूध सी सफ़ेदी, निरमा से जो आए सबकी पसंद निरमा, निरमा निरमा कई बार यूज किया गया ना, तो वो भी अलिटरेशन है, वो राइम है, वो एडवर्टाइजर्स की क्या है, राइम है, उनका एक तुक है, यानी कुछ कहने या बनाने का उनका एक तुक होता है, इसलिए वो बोले जाते हैं। तो अलिटरेशन के मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अल्टर, अल्टरेशन क्या होता है? अल्टरेशन मीन्स होता है मॉडिफिकेशन। अब अल्टरेशन में जो वर्ड दे रखा है अल्टर, यहाँ पर ध्यान रखना, अल्टर में A L T E R है ना, A L T E R अगर अल्टर होगा तो इसका मतलब होता है चेंज करना, मॉडिफाई करना। लेकिन एक और वर्ड होता है A L T A R, अब इसका मतलब होता है वेदी। वेदी समझते हो ना, वेदी मतलब कि जैसे हम लोग जो पूजा करते हैं ना, पूजा वाली जो सामान होती है जिस पर रखी जाती है सब, वही उसी को बोलते हैं वेदी, है ना, तो उसे बोलते हैं अल्टर। ध्यान रखना इस चीज़ को। तो उम्मीद है आप सबको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 में हमें फाइंड करना है क्वेश्चन नंबर 11 देखना है, उसमें कह रहा है कि हमें एक ईडियम दे रखा है पाइप ड्रीम। अब पाइप ड्रीम की मीनिंग हमें बतानी है, सबसे पहले समझिएगा। अब जनरली मैं इसकी कहानी बताता हूँ। पाइप ड्रीम मतलब हमारे लिए तो ये पाइप मतलब इंग्लिश अंग्रेज़ों के लिए पाइप है, लेकिन हमारे लिए इसकी हिंदी आप समझिएगा, हिंदी इसकी होती है चिलम। जो लोग गाँव देहात से बिलोंग कर रहे हैं उनको सबको समझ में आया होगा, यहाँ वाले भी जानते हैं हुक्का इसे बोलते हैं ना। अब पाइप ड्रीम, अब मैं इसकी कहानी याद बताता हूँ, आप इसे कभी नहीं भूलेंगे, है ना। पाइप ड्रीम यानी चिलम, जो हुक्का लगा करके जो लोग पीते हैं, गांजा भांग पीते हैं, उसके बाद जो सपने देखते हैं ना, जो भी बकते हैं, वो क्या होता है, वो अनरियल होता है, वो कभी नहीं होने वाला होता है ना, उसे बोलते हैं। अब वही अंग्रेज़ चिलम को पाइप बोल गए और हम लोग उसकी हिंदी चिलम बोलते हैं, तो यही बस अंतर है। तो पाइप ड्रीम मतलब कि बोलते हैं ना, ये जो चिलम हो जाएगी इस टाइप से, इस टाइप से कुछ चिलम होगी, इस टाइप से, जहाँ पर भरा हो यहाँ पर भरा होगा, या आगे निकलेगी, यहाँ पर से पियेंगे, है ना, इस टाइप से चिलम। तो ये पाइप ड्रीम है, यानी चिलम पीने के बाद, गांजा भांग खाने के बाद जो ना, जो सपने आते हैं, जो दारू पीने जो सपने आते हैं, उसे बोलते हैं ना पाइप ड्रीम। यानी वो कैसे सपने होते हैं आप समझ जाइए। कोई बंदा गांजा भांग चिलम लगाकर हुक्का पीकर सपने देख रहा है, मैं ये कर लूँगा, या किसी को गाली गलौज दे रहा है, तो क्या वो हकीकत में कुछ करने जा रहा है? नहीं, बोलते नहीं ये दारू पिए, छोड़ो छोड़ो, ये बक रहा है, कुछ ऐसे नहीं, यानी कुछ नहीं होने वाला है। जो भी वो बक रहा है, जो भी वो सपने देख रहा है, वो क्या है, अनरियल है। That is not going, they are not going to happen, they are not going, uh, to be realistic, है ना, वो रियलिस्टिक नहीं होने वाले हैं। यानी क्या हो जाएगा, बिल्कुल मीनिंग आपको समझ में आ गई होगी, क्या हो जाएगा, अ ड्रीम और idea that is unlikely to happen, यानी जिसकी उम्मीद नहीं है होने होने की, है ना, ना के बराबर, है ना, बिल्कुल नहीं होंगे, उसे बोलते हैं पाइप ड्रीम। समझ में आया होगा आपको, है ना। तो अंग्रेजों से क्या बोल गए, पाइप, हम लोग क्या बोलते हैं, चिलम, है ना, हुक्का। A ड्रीम और idea that is unlikely to happen, उसकी मीनिंग हो जाएगा ना अब पाइप ड्रीम। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 में फाइंड करना है, एरर फाइंड करनी है, एरर बतानी है, ध्यान दीजिएगा। एरर मतलब कि द सी हैज़ बिकम, अब देखो सेंटेंस में द सी हमारा सब्जेक्ट हो गया, has helping verb, become main verb, become what ground, है ना, बिकम व्हाट ग्राउंड हो जाएगा नाउन। अब देखो डंपिंग ग्राउंड, कैसा ग्राउंड, डंपिंग ग्राउंड, चीफ, ध्यान दीजिएगा, चीफ मीनिंग बेकार वाला, एन दे रखा है, हमें पता है ना चीफ जो वर्ड दे रखा है ये कॉन्सोनेंट साउंड रिप्रेजेंटिंग वर्ड है। कॉन्सोनेंट साउंड रिप्रेजेंटिंग जो वर्ड होते हैं उनके पहले अगर आर्टिकल का यूज किया जाए, इंडेफिनिट आर्टिकल में हम वहाँ पर यूज करते हैं ए का, एन का नहीं यूज करते हैं ना, क्योंकि वहाँ पर कॉन्सोनेंट साउंड रिप्रेजेंटिंग वर्ड है। तो cheap consonant sound representing word है, तो यहाँ पर एन का यूज ना करके यहाँ पर ए यूज किया जाना चाहिए था, यही बस एक एरर है। तो option number third is going to your right answer. सब कुछ समझ में आया होगा। बाकी आगे दे रखा है ऑल दे रखा है, तो काइंड्स भी सही है और वेस्ट प्रोडक्ट्स भी बिल्कुल सही है, यानी आगे कोई एरर नहीं है। Option number third is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। 13 में हमें एंटोनिम फाइंड करना है, किसकी एंटोनिम फाइंड करना है, स्टालवर्ड। स्टालवर्ड मीन्स होता है दिग्गज, दिग्गज मीन्स बहुत ही बहुत ही वफादार इंसान, बोलते हैं ना ये अपनी फील्ड का दिग्गज है, अपनी फील्ड का वफादार, वफादार इंसान है। तो उसे हमें इसकी मीनिंग बतानी है। अब स्टालवर्ट की मीनिंग जरा समझिएगा अच्छे से। दिग्गज बोल सकते हो, स्टॉन्च वर्ड आपने सुन रखा होगा, S T A U N C, staunch kind of का पर्सन है ये, है ना, स्टॉन्च है आपका, लॉयल टाइप का पर्सन है ये, लॉयल है बिल्कुल, है ना, इससे बोलते हैं लॉयल बोल जाएगा। विगरस आपने वर्ड सुन रखा होगा, स्टीड फास्ट वर्ड आपने सुन रखा होगा, S T A D, steadfast, है ना, ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, स्टीड फास्ट हो जाएगा। फियरलेस आपने वर्ड सुन रखा होगा, या फियर, है ना, फियरलेस भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। और भी वर्ड सुन रखे होंगे आपने। रोबस्ट वर्ड आपने सुन रखा होगा, है ना, फियरलेस समझ समझिए, रोबस्ट नहीं, यहाँ पर फियरलेस हो जाएगा। वेलरस आपने वर्ड सुन रखा होगा, इसका सिनोनिम हो जाएगा, याद आ रहा है, है ना। डाउंटलेस वर्ड जो है आपने सुन रखा होगा, इसका सिनोनिम हो जाएगा। इंट्रेपिड वर्ड याद रखिएगा, ये वर्ड इंट्रेपिड के बारे में, इंट्रेपिड मीन्स होता है निर्भीक, याद रखिएगा, निडर ऐसे बोलते हैं, तो ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। इंडोमिटेबल आपने वर्ड सुन रखा होगा, इंडोमिटेबल, इंडोमिटेबल, है ना, इंडोमिटेबल भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। ढेर सारे सिनोनिम मैंने आपको बता दिए हैं इसके, है ना, तो स्टालवर्ट के आपके ढेर सारे मैंने सिनोनिम बता दिए हैं, ध्यान दीजिएगा इस वर्ड को। अब हमें यहाँ पर इसका एंटोनिम फाइंड करना था। एंटोनिम क्या हो जाएगा, अब बताओ, जो मजबूत हो, सख्त हो, स्टालवर्ट हो, दिग्गज हो, है ना, तो उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, कावर्डली यानी कि डरपोक, उसे बोलते हैं टिमिड, टिमिड टाइप का, है ना, टिमिड, कावर्ड टाइप का, टिमिड टाइप का उसे बोलते हैं ना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, कावर्डली हो जाएगा, टिमिड हो जाएगा। फर्म हो जाएगा, स्टाउट हो जाए, रोबस्ट हो जाए। फर्म, स्टाउट, रोबस्ट, मोरओवर ये दूसरे, एक दूसरे के सिनोनिम है, स्टालवर्ट के सिनोनिम हो सकते हैं। अब मैं स्टाउट के बारे में आपको बता सकता हूँ कुछ और, अगर आप सुनना चाहें तो। स्टाउट मीनिंग आपने सुन रखी होगी। स्टाउट के बेसिकली दो तरीके से यूज किया जाता है। स्टाउट अगर पर्सन के रूप में यूज किया जाए, पर्सन के लिए यूज किया जाए तो इसका मतलब था फैट। दूसरा अगर स्टिक के रूप में यूज किया जाए, स्टिक बोलते हैं ना, स्टाउट स्टिक, यानी एक ऐसी छड़ी जो मारते मारते आदमी टूट गया लेकिन छड़ी नहीं टूटी, उसे बोलते हैं ना स्टाउट स्टिक, है ना। तो स्टाउट हम कई तरीके से यूज करते हैं सेंटेंस के माध्यम से, ध्यान दीजिएगा। रोबस्ट समझते हो ना, something that is very strong, उसे रोबस्ट बोलते हैं, तो ये सिनोनिम हो सकता है स्टालवर्ट का। फर्म समझते हो, बहुत ही सख्त, वो भी इसका सिनोनिम हो सकता है स्टालवर्ट का। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है उसका हमें फाइंड करना है सिनोनिम। हमें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सिनोनिम फाइंड करना है मंच का। अब मंच का मतलब क्या समझिएगा, मंच और च्यू में बस डिफरेंस यही है कि च्यू एक दूसरे के सिनोनिम है लेकिन यूसेस के अकॉर्डिंग इनके डिफरेंस है। मंच मीन्स होता है किसी चीज़ को चबाकर खाना, लेकिन बोल बोल कर ना, बोलते हैं नम नम करके इस टाइप से। तो खाते या चबाते समय आवाज़ देना उसे बोलते हैं मंच करना, मंचिंग करना, है ना, मंच करना। तो मंच के सिनोनिम क्या हो जाएंगे इसका ज़रा समझिएगा। जैसे कि च्यू वर्ड हो जाएगा, च्यू इसका सिनोनिम हो जाएगा ना, च्यू इसका सिनोनिम हो जाएगा। च्यू हो गया, चैम्प हो गया, चॉम्प हो गया, ये सब इसके सिनोनिम हो गए। चैम्प हो गया, चॉम्प हो गया, C H O M P, C H A M P, है ना, चॉम्प हो गया, इसके सिनोनिम हो जाएंगे। मस्टिकेट वर्ड आपने सुन रखा होगा, अच्छा वर्ड है, याद रखिएगा, M A S T I M A S T I, sorry फिर से लिख देता हूँ, M A S T I masticate, है ना, masticate, masticate, M A S T I C A T masticate हो जाएगा। क्रंच वर्ड आपने सुन रखा होगा, C R U C N C H, crunch हो गया। चंबल वर्ड आपने सुन रखा होगा। मंडकेट आपने वर्ड सुन रखा होगा, नहीं रखा सुन रखा है तो सुन लीजिए, M A N D U C A T E, manducate word आपने सुन रखा होगा। ये सब इसके सिनोनिम हो जाएंगे। ग्राइंड वर्ड आपने सुन रखा होगा, इसी से बना है ग्राइंडर, है ना, ग्राइंडर इसी से बना है, तो ग्राइंड वर्ड आपने सुन रखा होगा, सिनोनिम हो जाएगा। मैश, स्मैश, ये भी सब इसके सिनोनिम हो जाएंगे। मैश हो जाएगा आपका, स्मैश हो जाएगा, ये भी सब इसके सिनोनिम हो जाएंगे। ढेर सारे सिनोनिम मैंने आपको बता दिए हैं। तो मंच की मीनिंग मैंने आपको बता दी है, च्यू की मीनिंग भी बता दी है। अब तो च्यू जो है इसका सिनोनिम हो जाएगा। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। फ्लू जो है वो फ्लाई का सेकंड फॉर्म यहाँ पर है, फ्लाई फ्लू फ्लॉन होती है। बर्प मीन्स क्या होती है? बर्प मीन्स होता है डकार लेना। आपने वर्ड सुन रखा है डकार लेना, जैसे बोलते हैं बर्प या बोल दो, या फिर इसे बोल बेल्च बोल सकते हो, B E L C H, belch भी बोल सकते हो, B E L C H भी बोल सकते हो, या फिर आप गर्क भी बोल सकते हो, जी you are के ए, गर्क। गर्क भी मीन्स होता है डकार लेना, बेल्च मीन्स डकार लेना, और बर्प मीन्स भी डकार लेना होता है। ड्रिव जो है वो सेकंड फॉर्म है ड्रा की, ध्यान दीजिएगा, ड्रा ड्रिव ड्रॉन, ये इरेगुलर वर्ब है ना, इरेगुलर वर्ब मैंने बताया है, ड्रा ड्रिव ड्रॉन, तो ये हम ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर बेस्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number 4 is going to your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, जल्दी जल्दी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 में वन वर्ड सब्सटीट्यूशन बताना है। One who studies the occult, occult मतलब जादुई, है ना, जादुई मीनिंग, है ना, occult meaning of numbers and their supposed influence on human life, उसे क्या बोलते हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट बोलते हैं, क्या बोल देंगे, अंक शास्त्री जैसे बोलते हो, अंक शास्त्री, है ना, अंक शास्त्री उसे बोलेंगे, क्या बोलेंगे, न्यूमरोलॉजिस्ट बोलेंगे। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। एस्ट्रोलॉजर क्या होता है, एन एक्सपर्ट इन एस्ट्रोलॉजी, इसे हिंदी में बोलेंगे ज्योतिषी, है ना, ज्योतिषी। प्रॉफिट क्या होते हैं, प्रॉफिट जो होते हैं एमएसजी होते हैं ना, मैसेंजर ऑफ गॉड, जैसे कि जो पैगंबर हो गए, भविष्यवक्ता, यानी ऐसे ऐसा इंसान जो भी हो ना भविष्य को बता, बता दे, एमएसजी बोलते हैं ना, मैसेंजर ऑफ गॉड, उन्हें प्रॉफिट बोलते हैं। बाकी ऑप्शन जो है, एस्ट्रोनॉमर क्या होता है, a person who studies astronomy, यानी इसे बोलते हैं खगोल विज्ञानी, खगोल विज्ञानी। तो उम्मीद है आप सबको समझ पाया होगा आप अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में फाइंड करना है, यहाँ पर फिलर की बात की जा रही है, फिलर देखना है। सोशल आइसोलेशन, सोशल आइसोलेशन की बात की जा रही है, नेगेटिव वर्ड। ओवर क्राउडिंग की बात की जा रही है, नेगेटिव वर्ड है ना, ध्यान रखना इस चीज़ को। ओवर क्राउडिंग की बात की जा रही है, वो भी नेगेटिव वर्ड है। तो सोशल आइसोलेशन यानी सामाजिक अलगाव, ओवर क्राउडिंग यानी बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़। अब देखो यहाँ पर दे रखा है dash, the dash of our society and several other factors are responsible for stress. बात की जा रही है स्ट्रेस के बारे में यहाँ पर, है ना, बात यहाँ पर की जा रही है स्ट्रेस के बारे में। यहाँ पर एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पर देखा सोशल आइसोलेशन दे रखा है, चीज़ को समझिए जरा ढंग से। सोशल आइसोलेशन दे रखा है, ओवर क्राउडिंग दे रखी है, फिर यहाँ पर डैश के साथ दे रखा है। अब जो जनरली डैश कॉमा जो होते हैं, कॉमा जनरली जो कॉमा होते हैं सेम टाइप के वर्ड्स को जोड़ते हैं, याद रखिएगा। कॉमा के साथ आप सेम टाइप के वर्ड्स को तो जोड़ोगे, अगर कॉमा के पहले वर्ब दे रखी होगी तो उसके बाद भी वर्ब आएगी, उसके पहले नाउन दे रखा होगा तो उसके बाद भी नाउन आएगा, उसके पहले एडजेक्टिव दे रखा होगा तो उसके पास भी एडजेक्टिव आएगा, यानी सेम टाइप के वर्ड्स को ये कैरी करता है, बात याद रखिएगा। कॉमा जो है अगर वर्ड्स की बात की जाए तो। अब हमें आप समझ में आ गया होगा आप सभी को कि यहाँ पर बात की जा रही है सोशल आइसोलेशन, बात की जा रही है यहाँ पर स्ट्रेस की, कि स्ट्रेस के लिए क्या-क्या चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हैं, क्या-क्या चीज़ें जिम्मेदार हैं सोसाइटी में। तो सोशल आइसोलेशन यानी एक ऐसा इंसान जो अलगाव रखता है, किसी से मतलब नहीं रखता है। ओवर क्राउडिंग भी इसका सन-, मतलब एक फैक्टर है। The dash of our society and several other factors are responsible of stress. अब देखो ये भी एक नेगेटिव वर्ड है, ये भी एक नेगेटिव वर्ड है, तो यहाँ भी जो आएगा वो नेगेटिव वर्ड ही आएगा, याद रखना। ये भी एक करने का तरीका होता है, सॉल्व करने का तरीका होता है, है ना, जल्दी कर पाएंगे और एक्यूरेट, एक्यूरेसी के साथ कर पाएंगे। अब देखो चीपनेस की मीनिंग होती है सस्ता, तो चीपनेस के दो मीनिंग होते हैं। एक तो चीप जानते हो ना, चीप हो बहुत ही ज़्यादा, तुम चीप हो, बहुत ही ज़्यादा बेकार हो, चीपनेस यानी, और चीपनेस सस्ता होता है, तो ये भी वर्ड लग सकता है नेगेटिव वर्ड में। चलिए देखते हैं इसके बारे में। अट्रैक्टिवनेस तो नहीं होगा क्योंकि ये पॉजिटिव वर्ड है ना, नहीं होती आकर्षण। कॉम्पिटिटिवनेस बिल्कुल प्रतिस्पर्धा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक दूसरे में बहुत ही ज़्यादा प्रतिस्पर्धा है, उनका टेंशन स्ट्रेस होने का बेसिक रीज़न यही है, कॉम्पिटिटिवनेस है ना, प्रतिस्पर्धा। अफोर्डेबिलिटी मीन्स कोई चीज़ अफोर्ड कर लेना, सामर्थ्य होना, तो ये भी नहीं होगा, यानी option number third is going to be right answer your, है ना। कॉम्पिटिटिवनेस यानी कि जो सोशल आइसोलेशन है, सामाजिक अलगाव है, ओवर क्राउडिंग, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ है, और जो बहुत ज़्यादा प्रतिस्पर्धा है हमारी सोसाइटी में और society and several other factors, और बाकी बहुत सारे फैक्टर्स आर रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार हैं फॉर स्ट्रेस, तनाव के लिए, है ना, ये बात की जा रही है। उम्मीद है समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में हमें वन वर्ड सब्सटीट्यूशन बताना है, इसकी मीनिंग क्या हो जाएगी। हैविंग नो बाउंड्रीज और लिमिट, जिसकी कोई बाउंड्री और लिमिट है ही नहीं है तो क्या हो जाएगा, वो इनफाइनाइट हो जाएगा, अनलिमिटेड हो जाएगा, जिसे आपने वर्ड सुन रखा होगा ना, इनफाइनाइट हो गया, अनलिमिटेड हो गया, ये सब इसके मीनिंग हो जाएंगे। कॉलोसल मतलब क्या होता है, कॉलोसल मीन्स होता है something that is very large, extremely large, जैसे बोलते हैं ना अति विशाल, उसे कॉलोसल बोलते हैं। ट्रेमेंडस भी कहीं ना कहीं अति विशाल को बोलते हैं, वेरी लार्ज है ना, बहुत ही अद्भुत टाइप का, बहुत ज़्यादा। इनफाइनाइट इसका मीनिंग हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। इनॉर्मस भी बोलते हैं वेरी लार्ज के सेंस में, वेरी ग्रेट के सेंस में, इनॉर्मस ह्यूज के सेंस में। सो कॉलोसल, ट्रेमेंडस, इनॉर्मस सब आप एक दूसरे के सिनोनिम है, और इसका जो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन होगा वो इनफाइनाइट होगा। वन वर्ड अपने मीनिंग होते हैं, याद रखिएगा, इनको पढ़ना पड़ेगा, आप पढ़ लीजिए क्योंकि ये ज़्यादा नहीं होते, लिमिटेड होते हैं और इन्हें आप पढ़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन में फाइंड करना है कि कौन सा ऐसा वर्ड है जो इनकरेक्टली स्पेल्ड किया गया है। प्लेज, प्लेज सही से स्पेल्ड किया गया है, इसका मतलब होता है प्रतिज्ञा लेना, शपथ लेना। बुके सही से स्पेल्ड किया गया है, जो बोलते नहीं फ्लावर ऑफ बुके बोलते हैं ना, फ्लावर, बंच ऑफ फ्लावर यानी फूलों का गुलदस्ता, उसे बोलते हैं बुके।
एवरेज का मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना, उसे बोलते हैं एवरेज वर्ब में है। यहाँ पर जो गलत तरीके से स्पेल्ड किया गया है वो है एक्वेरियम। एक्वेरियम में यहाँ पर क्या नहीं होना चाहिए था, सी नहीं होना चाहिए था। जो इन्होंने सी दे रखा था वो सी नहीं होना चाहिए था, ए क्यू होना चाहिए था, ए और क्यू उसे बोल देंगे एक्वेरियम, तो वो सही मीनिंग हो जाएगी। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 में बताना है यहाँ पर नो सब्स्टिट्यूशन, यानी कि कोई इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है या नहीं है। ईदर द बियर्स और द लायन। अब देखो हमें पता है जब दो सेंटेंस, जब दो वर्ड ईदर आर है ना, ईदर आर, ईदर आर हो, नीदर नॉर हो, नॉट ओनली बट आल्सो हो, तो जो वर्ब आती है as per the nearer of the subject आती है, है ना। अब जो नियर सब्जेक्ट होगा वो लायन है, लायन सिंगुलर है, तो यहाँ पर जो वर्ब होनी चाहिए थी वो हैज़ एस्केप्ड, बिल्कुल है, सही है। हैज़ के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, बिल्कुल सही है। Has escaped from the zoo, बिल्कुल सही है, यानी जो लिख रखा है वो 100% सही है। तो ये जो दे रखा है is escaped from, is escaped नहीं बनाएंगे क्योंकि हम यहाँ पर पैसिव नहीं बनाएंगे। क्यों? जनरली एस्केप्ड जो वर्ब है हमारी वो इंट्रांजिटिव वर्ब है और इंट्रांजिटिव वर्ब का हम पैसिव नहीं बनाते हैं, ये बात याद रखिएगा। तो ये इसका हम पैसिव बना ही नहीं सकते हैं, तो जो ये ऑप्शन है ये गलत ही हो जाएगा। और दूसरा ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही गलत हो जाएगा, है ना, ऐसा कर जाते हैं, गलत हो जाएगा। हैव एस्केप्ड फ्रॉम, हैव नहीं लगाएंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो वर्ब आएगी मैंने बता दिया ना किसकी आएगी, as per the nearer of the subject आएगी। तो लायन सिंगुलर में है तो यहाँ पर हैज आना चाहिए क्योंकि लायन सिंगुलर है। आर भी नहीं आएगा क्योंकि प्लूरल है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। तो ये कोई भी ऑप्शन नहीं है, जो भी लिखा है वो 100% सही है। आगे बढ़ते हैं, नो सब्स्टिट्यूशन की रिक्वायरमेंट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 में फाइंड करना है कि एरर, क्या कोई एरर है या नहीं है, ये देखना है। लिखा है won't you please come to help me, won't you please come to me help me, interrogative sentence याद रखिएगा, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट है। वोंट, वोंट यू का मतलब है, यहाँ पर वोंट यू का मतलब क्या है, यानी कि विल नॉट है ना, इस टाइप से विल नॉट, ये कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म है किसकी, ये इसका कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म वोंट हो जाएगा, ये बात याद रखिएगा। तो वोंट लिखा, won't, won't you please come to help me along this way, along यहाँ पर प्रेपोजिशन की एरर है क्योंकि यहाँ पर होता है help, help somebody with something या समबडी होता है, याद रखिएगा, help somebody with something somebody है ना। तो यहाँ पर अलोंग की जगह पर क्या आना चाहिए था, यहाँ पर अलोंग की जगह पर आना चाहिए था विद, है ना, ध्यान रखना। होता है अलोंग, लेकिन अलोंग का मतलब होता है साइड बाय साइड। जैसे ये रोड है ना, ये रोड है तो साइड बाय साइड आप आ रहे हो तो ये अलोंग हो जाएगा, साइड बाय साइड उसे बोलते हैं ना। या फिर अलोंग विद का यूज हम करते हैं एक साथ, इसका मतलब होता है के साथ, अलोंग विद। जैसे बोलते हैं, जैसे मैं बोलूँ he along with his family is coming for, is coming to the party, he along with his family to is coming to the party, ये ऐसे बोल सकते हैं। तो वहाँ पर के साथ हो जाएगा। मीनिंग समझ में आया होगी आके। तो यहाँ पर जो एरर थी वो प्रेपोजिशन की एरर थी, यहाँ पर विद होना चाहिए था, अलोंग नहीं होना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट देखते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट हमारा क्लोज टेस्ट है, स्टार्ट हो रहा है।
पढ़ते हैं। क्लोस्टेस करने के तरीके मैंने बता दिया, एक बार पैसेज को पढ़ लिया करो, आपको मीनिंग पता चल जाएगी। देखिए जैसे मैंने पढ़ा, water a substance composed of the chemical elements hydrogen and oxygen, dash दे रखा है ना, ध्यान दीजिएगा डैश। अब लिखा in gaseous liquid and solid state it is. अब हमें दो चीज़ें पता चल गई, क्या पता चल गई, एक तो हमें ये पता चल गया कि यहाँ पर जो बात की जा रही है वो वाटर के बारे में बात की जा रही है। दूसरा यानी अगर हमें यहाँ पर इसकी थीम फाइंड करनी हो तो थीम क्या हो जाएगी, वाटर हो जाएगी। तीसरा इसकी मीनिंग, इसका टेंस क्या है, तो टेंस इसका जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, क्योंकि देखो यहाँ पर इज़ ले रखा है, यहाँ पर भी इज़ है ना। देखो और चीज़ें जैसे यहाँ पर हैज़ भी दे रखा है, प्रेजेंट की बात की जा रही है यहाँ पर भी, तो कई और जगह यहाँ पर इज़ दे रखा है, हैज़ दे रखा है, ये सब चीज़ें हमें पता चलता है कि सेंटेंस जो टेंस है, पैसेज जो टेंस है वो हमारा प्रेजेंट का है। तो इससे भी हमें बहुत सारी हेल्प मिलती है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट में क्या होगा। लिखा है वाटर अ सब्सटेंस, वाटर एक सब्सटेंस है composed of the chemical elements, किससे किससे बना है, हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से बना है, बिल्कुल सही, एच टू ओ बोलते हैं ना, एच टू ओ है ना, oxygen. Dash in gaseous form. अब देखो कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है ना, जाहिर सी बात है एग्जिस्ट ही होगी है ना, मौजूद है तो एग्जिस्टेंस में ही होगी, एग्जिस्ट यानी option number fourth is going to your right answer. अब देखो बाकी ऑप्शन क्यों है, इंड्योर्स का मतलब होता है टॉलरेट करना, बर्दाश्त करना। टॉलरेट का यहाँ पर कोई सेंस नहीं, वाटर टॉलरेट नहीं है, वाटर एग्जिस्टेंस फॉर्म की जा रही है, एच टू ओ फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। सर्वाइव मीन्स होता है निर्वाह करना, यानी मतलब नहीं जीवन यापन करने के लिए, निर्वाहन करने के लिए सर्वाइव करना, उस टाइप से। लास्ट का मतलब होता है टू कंटिन्यू, है ना, टू कंटिन्यू, जारी रखना, चलते रहना। लास्ट, अगर लास्ट में यस हटा दें तो यहाँ पर लास्ट एडजेक्टिव हो जाएगा, जिसका मतलब होता है अंतिम, लेकिन लास्ट में यस लगा है नहीं, लास्ट एक वर्ब की तरह यूज की जाती है। जैसे मैं बोलूँ the war lasted for three year, the war lasted for three year मतलब कि जो युद्ध है वो तीन सालों तक चला, इसे बोलते हैं ना लास्ट। तो उम्मीद है सारे वर्ड्स आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर exist is going to be right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड में, कह रहा है कि water substance composed of the chemical elements hydrogen and oxygen exist in gaseous liquid and solid state, बिल्कुल सही। इट इज़, अब इट जो है ये प्रोनाउन एक्चुअल में किसके लिए यूज किया गया है, ये वाटर के लिए यूज किया गया है, इधर रखना है ना। तो it pronoun, it is dash of the most plentiful and essential. और देखो इस चीज़ को समझिएगा, यहाँ पर इस चीज़ को समझिए अच्छे से, जब समझ में आएगा। देखो लिखा है कि, अ, it is dash of the most plentiful and essential compounds. अब हमें पता है वन ऑफ के बाद जो आने वाला नाउन होता है, ये बात आपको बता चुका हूँ, वन ऑफ के बाद आने वाला जो नाउन होता है वो हमेशा प्लूरल होता है ना, प्लूरल होता है। तो आप यहाँ पर वन का ही यूज करेंगे। तो option number fourth is going to be your right answer. It is one of the most plentiful and essential component, है ना, ध्यान दीजिएगा, one, sorry, one of, it is one of the, यहाँ पर वन आएगा, it is one of the most plentiful and essential. अब यहाँ पर भी कोई हमें ऑप्शन देना पड़ेगा, कंपाउंड्स, ध्यान दीजिएगा एसेंशियल। अब यहाँ पर भी कोई कंपाउंड कोई भी आएगा, देखिए आगे बढ़ते हैं क्या होगा। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। यूनिक का मतलब होता है लोनली, ध्यान दीजिएगा सिंगल और लोन एक दूसरे के सिनोनिम में नहीं होगा। यूनिक मीन्स यूनिक होता है, अगर यहाँ पर यूनिक है तो यहाँ पर मोस्ट यूज नहीं होता, ये चीज़ याद रखिएगा। तो it is one of the most plentiful and essential. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड देखते हैं। It is, it is one of the most, it is one of the most essential of compounds. बिल्कुल यहाँ पर ध्यान दीजिएगा क्योंकि ऑफ प्रीपोजिशन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये ऑफ जो है ये एक हिस्से को भी शो करता है। It is use to show a part of something, है ना। ऑफ का यूज हम कहीं कहीं हिस्से को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज करते हैं ना, कहते हैं ये इसका हिस्सा है, this is the part of something, तो वहाँ पर भी हम ऑफ का यूज करते हैं, ध्यान रखना। बाई का यूज नहीं करेंगे, इन का यूज भी नहीं करेंगे यहाँ पर, फॉर का यूज तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इन और ऑफ में थोड़ा सा कंपटीशन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर बेटर वर्ड है ऑफ। ऑफ जो है कई तरीके से यूज किया जाता है, याद रखिएगा। एक तो ये रिलेशन बताता है, पोजीशन भी बताता है, सेपरेशन भी बताता है, और ये किसी के हिस्से को भी रिप्रेजेंट करने के लिए यूज किया जाता है, याद रखना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, it is one of the most plentiful and essential of compounds, है ना। A tasteless, tasteless and odourless नहीं, टेस्टलेस तो नहीं बोल सकते हैं। वाटर भाई टेस्टलेस क्यों होता है? पानी की टेस्ट तो होती है ना, टेस्ट तो पानी में होता है। आप किसी दूसरे के घर में पानी पियो आपको पता चल जाएगा ये पानी दूसरे टाइप का लग रहा है। आप जैसे नहीं बोलते ना <clears throat> तो आप पानी के टेस्टलेस ऐसे बोलने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है। चलिए देखते हैं, सब पैसेज में आया तो मैं उसका पढ़ना पड़ेगा। A tasteless and odorless liquid at room temperature. It has the important dash to dissolve many other substances. It has, it has the important. अब देखो हमें पढ़ना है ट्वेंटी फोर में बढ़ते हैं आगे। ट्वेंटी फोर में हमें पढ़ना है, उसमें पढ़ना है कि it is, it has the, it has the important ability होगा, बिल्कुल बेहद सी बात है, एबिलिटी होगा। नैक मीन्स होता है टैलेंट, टैलेंट का आंसर टैलेंट, नेचुरल टैलेंट जैसे बोलते हैं ना, इनबोर्न टैलेंट जैसे बोलते हो, पैदाइशी टैलेंट जैसे बोलते हैं ना, वो उसे बोलते हैं नैक। कॉम्पिटेंस मीन्स बेसिकली पर्सन के लिए यूज किया जाता है। कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटेंस बना है ना, बहुत ही एबल है, एबल इंसान है, इसी से बना है कॉम्पिटेंसी और इनकॉम्पिटेंसी वर्ड आपने सुन रखा होगा। तो कॉम्पिटेंस पर्सन के लिए यूज किया जाता है। प्रोफिशिएंसी बेसिकली लैंग्वेज में हम यूज करते हैं, बहुत ही प्रोफिशिएंट है, प्रोफिशिएंसी है, तो हम कोई भी वर्ड नहीं यूज कर पाएंगे, एबिलिटी यूज कर पाएंगे यहाँ पर, यानी option number second is going to be right answer. क्या हो जाएगा यहाँ पर, देखिए मैं आप पैसेज पढ़ भी नहीं रहा हूँ, मैं ऑप्शन एलिमिनेशन से आसानी से कर ले रहा हूँ चीज़ों को। A tasteless and odourless liquid at room temperature, it has the important ability to dissolve many other substance. बिल्कुल वाटर को क्या बोलते हैं, वाटर को यूनिवर्सल क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल डिजॉल्व बोलते नहीं है, यानी कि इसे, अ, शायद क्या बोलते हैं इसे, वाटर को 24 में वाटर को क्या बोला जाता है? शायद इसे इन्वर, इन, क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं। हाँ बिल्कुल बोलते हैं वाटर को, वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं ना, इस टाइप से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 जो होगा वो लास्ट होगा, है ना। तो अब it has the important ability to dissolve, it has important ability to dissolve many other substances. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एबिलिटी होती है, इसको डिजॉल्व कर लेता है, यानी डिजॉल्व मीन्स घोलना, तो घोल लेता है। इंडीड वास्तव, वास्तव मतलब वास्तव में, हकीकत में, the dash of water as a solvent is essential to living organisms, है ना। अब देखो द डैश ऑफ वाटर, अब देखिए क्या हो जाएगा, द वर्सटैलिटी, बिल्कुल बहुत सारे वर्सटैलिटी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल सही हो जाएगा। क्यों सही होगा जरा मीनिंग समझ लीजिएगा। वर्सटैलिटी मतलब बहुमुखी प्रतिभावान, यानी कि हर चीज़ में वो यूज किया जा रहा है, इसीलिए इसे बोलते हैं वाटर को क्या, इन-, यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं। याद रखिएगा वाटर को यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोला जाता है। वैलिडिटी तो किसी चीज़ की होती है, इसे बोलते हैं ना वैलिडिटी है किसी चीज़ का, तो वैलिडिटी मीनिंग नहीं होगा, मीनिंग समझिएगा इस चीज़ को, वैलिडिटी की मतलब क्या होता है, साउंडनेस होना यानी किसी चीज़ का एग्जिस्टेंस होना, उसे वैलिडिटी बोलते हैं। वेरासिटी मीन्स होता है सच्चाई, ट्रुथफुलनेस, तो सच्चाई की भी बात यहाँ पर कोई नहीं की जा रही है, यहाँ पर वेरासिटी भी नहीं होगा। वर्सैलिटी में ध्यान दीजिएगा, वर्सटैलिटी हो जाएगा, बहुमुखी प्रतिभावान जिसे बोलते हैं, ऑप्शन नंबर थर्ड। वेलोसिटी जानते हो ना, वेग होते हैं, वो भी हम किसी ध्वनि के लिए लगाते हैं, उसके लिए भी यहाँ पर यूज नहीं किया जाएगा। So option number third is going to be your right answer. So with this we have come to an end. हमने एक पेपर सॉल्व कर लिया, अगले, अगला पेपर जो है वो नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। आप वीडियो को अच्छे से रिवाइज करते रहिएगा, जो भी अगर कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ रही हैं चीज़ें, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। Tata, bye bye, good bye.